आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में मैं आपको पीसी या लैपटॉप में W P S office अच्छे से काम नहीं करता है या वर्क नहीं करता है तो ये प्रॉब्लम फिक्स करने का जेन्युइन तरीका बताने वाला हूँ, जिससे आप आसानी से पीसी या लैपटॉप से W P S office का प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। पीसी या लैपटॉप में W P S office का प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप स्टार्ट पे क्लिक कीजिए। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद सेटिंग पे क्लिक कीजिए। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद ऐप पे क्लिक कीजिए। ऐप पे क्लिक करने के बाद ऐप एंड फीचर पे क्लिक कीजिए। ऐप एंड फीचर पे क्लिक करने के बाद पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल कीजिए। पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल करने के बाद W P S office के आगे में थ्री डॉट दिए हैं, उस थ्री डॉट पे क्लिक करके एडवांस ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल कीजिए। पेज को नीचे की ओर स्क्रॉल करने के बाद रिपेयर पे क्लिक कीजिए। रिपेयर पे क्लिक करने के बाद आपके पीसी या लैपटॉप में W P S office repair हो जाएगा। W P S office repair होने के बाद रिसेट पे क्लिक कीजिए। रिसेट पे क्लिक करने के बाद फिर से रिसेट पे क्लिक कीजिए। रिसेट पे क्लिक करने के बाद आपके पीसी या लैपटॉप में W P S office reset हो जाएगा। W P S office reset होने के बाद पेज को कट कीजिए। पेज को कट करने के बाद इसी तरह से आप विंडोज़ टेन या विंडोज़ इलेवन के लैपटॉप, डेस्कटॉप या पीसी से W P S office का प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हो।